गाइज, आप हमेशा यही सोचते होंगे कि सर्विस सेंटर के जो लोग हैं, वहाँ के जो लोग किस तरह से किसी भी स्मार्ट android phone को फॉरगेट pin pattern password को खोल देते हैं। तो दोस्तों, अगर आप ये सोचते हैं तो बिल्कुल सही सोचते हैं, लेकिन वहाँ पे जो काम किया जाता है, वहाँ पे किसी भी फ़ोन को Unlock किया जाता है, वहाँ पे ऑनलाइन मेथड के थ्रू किसी भी स्मार्टफोन को Unlock किया जाता है। लेकिन हम इस वीडियो में बताने वाले हैं लाइव कि ऑफलाइन के थ्रू किस तरह से किसी भी फॉरगेट pin pattern password को किस तरह से खोला जाएगा, वही ट्रिक मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। देख रहे हैं मेरे हाथ में एक स्मार्टफोन है जो यहाँ पे लॉक लगा हुआ है, जो लॉक है यहाँ पे pattern लॉक लगा हुआ है। इस pattern लॉक को हम reset करेंगे यानी कि Unlock करेंगे, वो भी बिना डेटा को डिलीट किए बगैर, यानी विदाउट डेटा लॉस। और हम इसमें ना तो computer का हेल्प लेंगे, नहीं किसी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन का। ये जो ट्रिक है हंड्रेड परसेंट ऑफलाइन है और ये हमारी टीम की ओर से टेस्ट किया हुआ है, वेरीफाई किया हुआ है। इसमें आपको डरने वाली बात नहीं है। फिलहाल यहाँ पे देख रहे हैं मेरे हाथ में जो हैंडसेट है इसमें pattern लॉक लगा हुआ है। इसको किस तरह से Unlock किया जाएगा सीख लीजिए, आपको इन द फ्यूचर काम आएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं फोन लॉक है, जैसे ही स्वाइप कीजिएगा इस तरह से तो यहाँ पे लॉकिंग वाला इंटरफेस आएगा। देख रहे हैं यहाँ पे लॉकिंग वाला इंटरफेस पे आपको एक ही ऑप्शन पे ट्राई करना है जिसका नाम है इमरजेंसी कॉल। जैसे ही आप इमरजेंसी कॉल पे सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज। आपको यहाँ पे ये कोड इंटर करना है आपके हैंडसेट में, और जब आपके हैंडसेट में ये कोड इंटर हो जाएगा लास्ट में ट्रिपल सिक्स लगाना नहीं भूलिएगा और हैज ये रहा। ये इसको बोलते हैं हिडन सीक्रेट कोड। ये हिडन सीक्रेट कोड जैसे ही इंटर हो जाएगा तो यहाँ पे नीचे में दिखेगा एक कॉल वाला सिंबल। आपको इस तरह से कॉल करना है। जैसे ही कॉल करोगे इस तरह से मैसेज आएगा। देख रहे हैं यहाँ पे आपके मोबाइल में ही इस तरह से मैसेज आएगा। आपको यहाँ पे ओके कर देना है और यहाँ पे आपको फाइव टाइम्स कंप्लीट करना है। फाइव टाइम्स, ये मेरा फाइव टाइम्स कंप्लीट हो गया। जब आपका फाइव टाइम्स कंप्लीट हो जाएगा इस नंबर को इरेज कर दीजिएगा इस तरह से। जब नंबर इरेज हो जाएगा तो सेकंड और लास्ट नंबर है जो जिसको बोलते हैं मास्टर अनलॉकिंग कोड। ये देखिए स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज हैज जैसे ही प्रेस कीजिएगा आपका फोन चला जाएगा एक मास्टर पेज में। उस पेज को इंजीनियर मोड भी बोला जाता है। देख रहे इंजीनियर मोड। अब यहाँ पे क्या करना है, ऊपर से नंबर फोर पे दिए हुए ऑप्शन है मैनुअल टेस्ट, इसको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे बहुत सारा पेज ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं बहुत सारा पेज है, लेकिन मैं जितना बता रहा हूँ उतना ही आपको ट्राई करना है।
उतना ही में आपका फ़ोन Unlock हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको एम सेंसर नाम का एक ऑप्शन मिलेगा जो यहाँ पे ये रहा। देखिए एम सेंसर, आपको क्लिक करना है इस तरह से। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से देख रहे एक्स वाई जेड ये जो सेंसर है आपस में सिंक्रोनाइज होंगे, यानी कि इस तरह से फास्ट मूव होंगे। देख रहे इस तरह से फास्ट में चलते रहेंगे आपस में। उसके बाद तीन सेकंड, तीन सेकंड होल्ड करना है, उसके बाद यहाँ से बैक हो जाना है। बैक हो जाने के बाद प्रॉक्सीमीटर सेंसर टेस्ट है, इसको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे चार तरह का ऑप्शन मिलेगा। चार तरह का ऑप्शन में आपको ऊपर से सेकंड ऑप्शन प्रॉक्सीमीटर कैलिब्रेशन, इसको क्लिक करना है। इस तरह से जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे ओके का सिंबल आएगा। देख रहे हैं यहाँ पे आपको ओके कर देना है और यहाँ पे आपको थ्री टाइम्स करना है, two and three. Three times जब कंप्लीट हो जाएगा इसको यहाँ से बैक कर दीजिएगा। बैक करने के बाद अब आपको सेंसर देख रहे sensor self test and calibration है, इसको क्लिक कीजिएगा तो हो सके आपके फोन में दो सेंसर, चार सेंसर हो या तीन सेंसर हो, वो देख रहे ऑपरेशन नॉट स्टार्ट मोड में होगा आपका, आपका भी फोन। तो ये, ये दोनों सेंसर को इस तरह से क्लिक कीजिए, कोई टेस्ट पास करके आएगा, वो भी ग्रीन कलर में नहीं आएगा तो फिर से ट्राई करना है। तो यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ से यहाँ पे हमारा नहीं आया है तो हम फिर से ट्राई कर रहे हैं फ्रेंड्स, और टेस्ट पास करके आना बहुत जरूरी है। देखते हैं आया कि नहीं, नहीं आया है, हम फिर से ट्राई कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए एक, एक सेंसर को इस तरह से पास देख रहे हैं, यहाँ पे, यहाँ पे एक टेस्ट पास करके आ गया। आपके फोन में इस तरह से आना चाहिए। जब एक सेंसर पास हो जाएगा तो यहाँ से बैक कीजिएगा, यहाँ से बैक करते हुए इस तरह से स्लाइड करते हुए चल जाना है सबसे लास्ट में जो अदर नाम का पेज मिलेगा। अब ऊपर से सेकंड ऑप्शन रीडायरेक्ट, इसको क्लिक करना है इस तरह से और यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे ही ओके कीजिएगा आपका रॉन्ग password इस तरह से देख रहे reset मोड में चला जाएगा। उसके बाद क्या करना है, क्रॉस चेक करना है कि आपका फोन Unlock हुआ कि नहीं हुआ। तो होम मेनू बटन को प्रेस कर रहा हूं मैं और देखिएगा कि ये, ये जो मेरे हाथ में हैंडसेट है Unlock तो हुआ ही, साथ में जो डेटा है यानी कि एप्लीकेशन, फोटोज, M P three, वो सारा का सारा इसमें मौजूद है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही शानदार ट्रिक है, जबरदस्त ट्रिक है, आप भी ट्राई कीजिए, आपका फोन Unlock हो जाएगा। नहीं होता है उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए ज्वाइन कीजिए। जैसे ही आप ज्वाइन करते हैं तो हमारी टीम की ओर से एक व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल जाएगा, उस वीडियो कॉल में आपको आपके हैंडसेट के अकॉर्डिंग हेल्प किया जाएगा। तो एक बार आप ज्वाइन के बटन को ट्राई जरूर कीजिएगा।